तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सभी जानने वाले हैं कि आधार कार्ड में कौन सा नंबर जुड़ा हुआ है, कैसे पता करें। जैसा कि दोस्तों कई बार ऐसे प्रॉब्लम आते हैं कि हम अपने आधार कार्ड को कहीं दे देते हैं, इसके बाद वहां पर ओटीपी की नीड होती है, जरूरत होती है, तो ओटीपी ही नहीं आता। या फिर कई बार ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है कि हमें ये पता करना होता है कि हमारा कौन सा नंबर जुड़ा हुआ है आधार कार्ड से, लेकिन न्यू अपडेट आ जाने के बाद आधार कार्ड में आपको पता नहीं किस तरीके से पता करें। तो आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ 2024 में कैसे पता करें कि आधार कार्ड से कौन सा नंबर जुड़ा हुआ है। फुल डिटेल में बात करेंगे, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरा लास्ट तक वॉच करिएगा। तो चलिए सारा कुछ ए टू जेड बताते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं वीडियोस को लाइक कर दीजिए। सिंपली इसको आप पता कर सकते हैं अपने मोबाइल फोन से ही, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपके पास मोबाइल फोन है या फिर लैपटॉप है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, दोनों में पता कर सकते हैं। तो सिंपली इसके लिए पता करने के लिए अपने गूगल क्रोम पे आ जाना है, इसके बाद होम पेज पे चले आना है। इसके बाद यहाँ पर आप टाइप कर देंगे आधार कार्ड। आधार कार्ड पर जैसे ही टाइप करेंगे, इसके बाद आधार कार्ड के सिंपली वेबसाइट पे आप चले आएंगे। यहाँ पर आपको दिख जाएगा ये जेन्युइन वेबसाइट है जो कि आधार कार्ड की U D I government dot in. तो इसी पे माई आधार कार्ड पे आपको क्लिक कर देंगे। जैसे ही माई आधार कार्ड पे क्लिक कर देंगे तो बिल्कुल इंटरफेस चेंज हो चुका है, सब कुछ चेंज हो चुका है। यहाँ पर कई कई भाइयों को अगर पहली बार ओपन कर रहे हैं तो वहां पर ऑप्शन मिलेगा हिंदी में देखना चाहते हैं इंग्लिश में, वहां पर आप टच करके हिंदी इंग्लिश अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इंग्लिश में ओपन किया हूँ, तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिख जाती है। आधार कार्ड सेवा केंद्र, इसके बाद नीचे आप स्क्रॉल करते हुए चले जाएंगे तो यहाँ पर अपडेट आधार कार्ड, इसके बाद गेट आधार कार्ड, इसके बाद आधार कार्ड सर्विस, इसके बाद नीचे जाएंगे तो media conversion of Aadhaar card. तो सिंपली आधार कार्ड सर्विस का सेक्शन आपको दिख रहा होगा, तो इसी पे आपको आधार कार्ड सब सर्विस दिख रहा होगा, Aadhaar verify and Aadhaar card number, इसके बाद वेरीफाई ईमेल फ़ोन नंबर, इस तरीके के ढेर सारे प्रॉब्लम आपको ऑप्शन दिख रहे हैं। तो आपको किस पे क्लिक करना है, सबसे ऊपर verify and Aadhaar card number पे, ठीक है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपडेट, अपडेट, इसके बाद आधार कार्ड, इसके बाद कुछ इस तरीके से वेरीफाई ईमेल एड्रेस, कुछ इस तरीके से ढेर सारे ऑप्शन आ जाते हैं, बैंक सीडिंग। इस बार नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे चेक आधार कार्ड वैलिडिटी वाले ऑप्शन पे, इसके बाद यहाँ पर आपको आधार कार्ड डालना होगा, ठीक है। यहाँ से फिर से आपको बता देते हैं, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बुक एंड अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन के नीचे में ही ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चेक आधार कार्ड वैलिडिटी, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर आपको डालना होगा, ठीक है। आधार कार्ड नंबर जैसे ही आप टाइप करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको और चीज़ें क्या डालना है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सिंपली आधार कार्ड नंबर डालने के बाद इसके बाद यहाँ पर अगर आपको कैप्चर कोड नहीं समझ में आ रहा है तो फिर से यहाँ पर रिफ्रेश भी कर सकते हैं। अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो इसे भी रिफ्रेश कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ कर इसके बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो भी कैप्चर कोड है उसे यहाँ पर आप फिल कर देंगे, ठीक है। जिस तरीके से मैं फिल कर रहा हूँ इसी तरीके से फिल करके यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपका आधार कार्ड नंबर दिख जाएगा, आधार कार्ड वैलिडिटी वेरिफिकेशन दिख जाएगा, एज एज ब्रांड दिख जाएगा, इसके बाद यहाँ पर मेल, इसके बाद स्टेट उत्तर प्रदेश, इसके बाद mobile number. यहाँ पर देख रहे हैं mobile number का लास्ट का आपका थ्री अंक दिख रहा है, यानी 482, तो इससे आप कंफर्म कर सकते हैं कि आपका कौन सा नंबर जुड़ा हुआ है, ठीक है। यही एक जेन्युइन तरीका है जिससे कि आप ये पता कर सकते हैं कि कौन सा mobile number जुड़ा हुआ है। नहीं तो कोई भी जेन्युइन तरीका नहीं है कि आधार कार्ड में mobile number को पता किया जा सके न्यू अपडेट आने के बाद 2024 में। तो कुछ इसी प्रकार से आप अपने मोबाइल फ़ोन में चेक कर सकते हैं कि कौन सा नंबर जुड़ा है, या फिर अपने आधार कार्ड में चेक कर सकते हैं कौन सा नंबर हमारा जुड़ा है, इसे चेंज भी करवा सकते हैं। या फिर यहाँ पर एन एन लिख कर आ जाएगा, जिस तरीके से जहाँ पर मैंने बताया था नंबर लिखा हुआ है वहाँ पर एन एन लिख कर आ जाएगा, या फिर कुछ भी नहीं लिखा रहेगा डॉट डॉट डॉट, तो वहाँ पर आधार कार्ड नहीं जुड़ा हुआ है, ठीक है। वहाँ पर आप जाकर आधार कार्ड सेवा केंद्र पे आप आधार कार्ड को जुड़वा लीजिए अपने फिंगरप्रिंट के थ्रू, ठीक है। तो कुछ इसी तरीके से आप अपने mobile number को चेक कर सकते हैं कि या फिर आधार कार्ड नंबर से अपने mobile number को चेक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा, और भी क्वेरी हो तो उसे कमेंट कर दीजिएगा। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।